नमस्कार, स्वागत है आपका। वक्त हो चला है Rashtra Ki Baat का। मैं हूं आपके साथ Asha Jha. सत्ता के लिए किसके वादों में कितना दम है, यही सवाल पिछले चौबीस घंटे में हरियाणा के लिए घूम रहा है। हरियाणा की सियासी हवा को अपनी तरफ मोड़ने के लिए Congress, BJP और आम आदमी पार्टी ने वादों की बौछार कर दी है। हाथ से हालात बदलने के लिए Congress ने सात गारंटियां पेश की हैं, तो वहीं हैट्रिक लगाने के लिए BJP ने बीस संकल्प लिए हैं। आम आदमी पार्टी की बात करें तो आम आदमी पार्टी ने पांच वादों का पंच मारा है और सभी ने अपने इन वायदों के माध्यम से महिला, किसान, जवान और पहलवानों के लिए पिटारा खोलने का काम किया है। तो सबसे पहले आइए हम आपको दिखाते हैं किसके वादे में कितना दम, किसके पिटारे में क्या है। अगर आपसे मिस हो गया है तो एक एक करके आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा जिस पर बैटिंग हो रही है कि जिसकी सत्ता आएगी, Congress जिसके लिए बात हो रही है, तो हरियाणा में Congress का घोषणा पत्र क्या कहता है देखिए। सबसे पहली बात, महिलाओं को ध्यान में रखते हुए दो हजार रुपए प्रति माह। गैस सिलेंडर की बात की जाए तो पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर दिया जाएगा अगर Congress की सरकार आती है तो, बड़ी छूट की बात। पचास फीसदी संपत्ति टैक्स में महिलाओं के लिए छूट होगी, महिला के नाम पर अगर संपत्ति खरीदी जाती है तो। किसान आयोग कमेटी का गठन किया जाएगा। और एक वायदा ऐसा जो हमेशा से Congress दोहराती रही है, खुद Rahul Gandhi कहते रहे किसानों की फसल एम एस पी पर खरीदी जाएगी। इसके अलावा युवाओं को केंद्र में रख के क्या कहा गया है देखिए, दो लाख पक्की नौकरियों का वादा, दो लाख पक्की नौकरियों का वादा है। ओ पी एस को लागू करने की बात फिर से कही गई है, ओल्ड पेंशन स्कीम फिर से Congress ने यहां भी दोहराया है अन्य राज्यों की तरह। सरकारी नौकरियों में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण की बात भी इसमें इन गारंटियों में शामिल है। इसके अलावा पत्रकारों को, हम जैसे पत्रकारों को पच्चीस लाख रुपए तक का फ्री इलाज दिया जाएगा। साथ ही अगर एस सी की बात करें तो जाति कार्ड कैसे खेला गया है, अनुसूचित जाति के पदों पर भर्तियों की बात कही गई है। और क्रीमी लेयर का जो दायरा है वो छह लाख से दस लाख रुपए करने की बात कही गई है, सीधा चार लाख रुपए बढ़ाएंगे, छह से दस। अल्पसंख्यक आयोग का गठन भी किया जाएगा। इसके अलावा आंदोलन में शहीद जो किसान के परिवार हैं उनके एक सदस्य को नौकरी देने की बात की गई है। ये देखिए, ये एक तरीके से बड़ी चोट है BJP के ऊपर इसके माध्यम से। और एक सदस्य को नौकरी देंगे तो ये तमाम घोषणाएं जो हैं वो Congress के घोषणा पत्र में शामिल हैं, गारंटियों में शामिल हैं। अब आइए बात प्रतिद्वंदी आमने सामने की जब फाइट कही जाती है हरियाणा में तो BJP क्या ऐलान कर रही है अपने संकल्प पत्र के जरिए, वो भी आपको दिखा देते हैं। तो पहले बात Congress की, अब BJP की। पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देने की बात BJP भी कर रही है। इसके अलावा अंत्योदय परिवारों में पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर इनको भी मिला, मिलेगा। सरकार का दावा यह भी है कि पचास लाख परिवारों को इससे सीधा फायदा होगा।
अब आइए बेरोजगारी को लेकर के क्या कहा गया है, ये बहुत अहम है क्योंकि जवान, किसान, नौजवान, इनकी भी बात, तो बेरोजगारी भत्ते में इजाफे का ऐलान किया गया है। बारहवीं पास को बारह सौ रुपए बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। अगर ग्रेजुएट है कोई तो फिर ग्रेजुएट को दो हजार रुपए मिलेगा, आठ सौ रुपए बढ़ाकर। और अगर पोस्ट ग्रेजुएट है, किसी ने पी जी की हुई है, तो फिर उसे साढ़े तीन हजार रुपए, यानी शिक्षा के अनुसार बेरोजगारी भत्ता तय किए जाने की बात कही गई है। अब एक चीज अहम हो जाती है, ये तो मैंने आपको दिखाया कि कैसे Congress BJP के क्या क्या वादे हैं, लेकिन एक तुलनात्मक अध्ययन भी आपके सामने रखना जरूरी हो जाता है। वो भी Congress BJP, महिलाओं पर दोनों ही पार्टियां क्या कह रही हैं, क्योंकि आधी आबादी, इनका वोट बैंक बहुत निर्णायक साबित होता है। पिछले कुछ चुनाव को अगर हम नजर में रख के देखें तो यह साबित होता है। तो आधी आबादी को लेकर के देखिए क्या कंपैरिजन देखता है महिलाओं पर। दो हजार रुपए प्रति माह Congress की तरफ से कहा गया, तो इक्कीस सौ रुपए की बात दूसरा धड़ा कहता है। पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर, दोनों ही धड़ों की बात की जाए तो पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देने की बात कही गई है। संपत्ति टैक्स में देखिए क्या कहा गया है, पचास फीसदी छूट Congress ने कहा है, तो BJP कह रही है पांच लाख तक फ्री इलाज दिया जाएगा। इसके अलावा सरकारी नौकरी में तैंतीस फीसदी कोटे की बात Congress की तरफ से की गई है, जबकि कॉलेज छात्राओं को स्कूटी देने की बात, जो युवा वर्ग है महिलाओं में, उनको लुभाने का इस माध्यम से प्रयास किया गया है। तो ये तो एक तुलनात्मक अध्ययन, और क्या इसके माध्यम से झुकाव होगा, क्या वाकई अभी महिलाओं के लिए ये चीजें मायने रखती हैं या बदलाव का इरादा, इस पर बात होगी। अब देखिए आगे बढ़ते हैं और एक और आम आदमी पार्टी की बात करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने भी ताल ठोक दी है सीधा नब्बे सीटों पर। arvind kejriwal तो यहां तक कह रहे हैं कि बिना आम आदमी पार्टी के सरकार किसी की बनेगी ही नहीं, एक तरीके से खुद को किंग मेकर की भूमिका में। तो देखिए पहली गारंटी आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या दी गई है, वो है फ्री बिजली का। दूसरी गारंटी शानदार स्कूल, तीसरी गारंटी मोहल्ला क्लिनिक, इसमें फ्री इलाज की गारंटी दी गई है। चौथी गारंटी जो है वो युवाओं की बात करती है कि युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। और पांचवी गारंटी ये है महिलाओं के लिए जो गारंटी दी गई है कि हम हजार रुपए प्रति महीने देंगे। Congress और BJP दो हजार इक्कीस सौ की बात करते हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी ने कहा हजार रुपए हम देंगे अठारह से साठ साल की महिलाएं, ये उम्र रखी गई है। अब हम आपको सुनवाते हैं, खट्टर सरकार में शामिल रही जेजेपी ने दरअसल इस बार समाज आजाद समाज पार्टी जो है उसके साथ गठबंधन किया है। आज उन्होंने भी हरियाणा की जनता से वादा किया, वो भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको प्रतिक्रियाएं सुनवाते हैं।
राहुल बाबा जो है Congress के, जानते हो ना जरा, अरे जानते हो या नहीं जानते हो? ये राहुल बाबा ये झूठ बोलने का मशीन है। ये राहुल बाबा कहते हैं कि अग्निवीरों को इसलिए योजना लाए हैं कि सरकार उनको पेंशन वाली नौकरी नहीं देना चाहती। अग्निवीर योजना अग्निवीर योजना केवल और केवल हमारी सेना को जवान रखने के लिए बनाई रही है। मैं आज कहकर जाता हूं, हरियाणा की माताओं को, बहनों को, आपके नौनिहाल में सेना में भेजते वक्त मत झिझकिएगा। हरियाणा के एक एक अग्निवीर को हरियाणा सरकार और भारत सरकार पेंशन वाली नौकरी देने वाली है, पेंशन वाली।
पहली गारंटी, आपकी चौबीस घंटे बिजली कर दूंगा, कोई पावर कट नहीं लगेगा और फ्री बिजली कर दूंगा, बिजली का बिल जीरो आएगा। दूसरी गारंटी, जैसे शानदार स्कूल दिल्ली में बनाए, पंजाब में बना रहे हैं, आपके भी बना दूंगा। आपके बच्चों की गारंटी मेरी है। पार्टी नहीं है इस देश के अंदर जो आके कहे कि मेरे को वोट दो, मैं आपके बच्चों का भविष्य बनाऊंगा। केवल केजरीवाल कहता है। गारंटी, अगर आपके घर में कोई बीमार हो गया, उसके इलाज के लिए शानदार मोहल्ला क्लिनिक और अस्पताल बनाएंगे। ये जितने सिविल हॉस्पिटल बना रखे हैं इन पार्टियों ने, ये सारे कबाड़ा हैं। गारंटी, दिल्ली में बारह लाख बच्चों के लिए रोजगार का इंतजाम करके आया हूं। पंजाब में पैंतालीस हजार सरकारी नौकरियां दे दी। पता चला कलायत से बच्चे अपनी जमीनें बेच बेच के डंकी के उसके जरिए विदेशों में जा रहे हैं। आपके बच्चों को विदेश जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं आपको रोजगार मिलेगा। और पांचवी गारंटी, जितनी मेरी माँ बहनें बैठी हैं, अठारह साल से ऊपर की हर महिला के अकाउंट में हजार हजार रुपए हर महीने डालेंगे।
मैं धन्यवाद करता हूं प्रधानमंत्री जी का, विशेष तौर पर धन्यवाद, क्योंकि प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं और BJP के तमाम नेता नेता आ रहे हैं, अपने काम नहीं बता रहे, इस बात की चिंता कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा Congress में, यानी कि वो मान रहे हैं सरकार तो Congress की आई गई है, तो ये हम धन्यवाद करते हैं उनका।
तो चलिए अब आपके सामने Rashtra ki baat में आज का सवाल रखते हैं। जो तीनों बड़े स्टेक होल्डर्स हैं उनकी बात आपने सुनी। ऐसे में आज Rashtra ki baat में अहम सवाल, हरियाणा में वादों की बौछार, गारंटी या संकल्प से सरकार? Congress ने गारंटी दी है, संकल्प BJP का, और किसके वादों में कितना दम, किसका भरोसा?